2019 का लोकसभा चुनाव kanhaiya kumar Bihar के बेगूसराय सीट से लड़े थे। तब rjd ने अपना उम्मीदवार दे दिया था, जिसके कारण kanhaiya kumar की हार हो गई थी। अब एक बार फिर से चर्चा हो रही है कि kanhaiya kumar किस सीट से चुनाव लड़ेंगे। आज की इस वीडियो में बताएंगे kanhaiya की नज़र किस सीट पे है। दरअसल आगामी लोकसभा चुनाव के लिए चुनावी मैदान तैयार किए जा रहे हैं। एनडीए और इंडिया गठबंधन के बीच मुकाबला काफ़ी दिलचस्प होने की उम्मीद है। सभी पार्टियां मिशन 2024 की तैयारियों में लगी है। इसी बीच इसी बीच जेएनयू के पूर्व छात्र संघ प्रमुख और वामदल की विचारधारा के साथ कांग्रेस में शामिल हुए kanhaiya किस सीट से चुनाव लड़ सकते हैं, इसकी भी चर्चा है। हाल ही में कांग्रेस ने kanhaiya kumar को कांग्रेस वर्किंग कमेटी का सदस्य बनाया है। इसके साथ ही अब उनके 2024 के संभावित लोकसभा सीट को लेकर भी चर्चा तेज हो गई है। इंडिया टुडे की रिपोर्ट के मुताबिक कांग्रेस नेता को लेकर चर्चा है कि वो 2024 में होने वाले आम चुनाव में देश की राजधानी दिल्ली के किसी सीट से चुनाव मैदान में उतर सकते हैं। इससे पहले 2019 चुनाव kanhaiya kumar कम्युनिस्ट पार्टी के टिकट पर Bihar के बेगूसराय सीट से लड़ चुके हैं। हालांकि उस चुनाव में kanhaiya को जीत नहीं मिल सकी थी। बीजेपी के दिग्गज नेता गिरिराज सिंह से चार लाख बाईस हजार दो सौ सत्रह वोटों से हराकर kanhaiya kumar को दूसरा स्थान हासिल था। लेकिन आगामी लोकसभा चुनाव में कांग्रेस kanhaiya kumar को Bihar से चुनाव में उतारना नहीं चाहती है। वजह जो है वो लालू प्रसाद यादव है, क्योंकि kanhaiya जब भाषण देते हैं तो उनके विरोधी भी उनके भाषण को बड़े इत्मीनान से सुनते हैं। और ऐसा डर है rjd को, लालू प्रसाद यादव को, कि अगर kanhaiya को Bihar की राजनीति में लाया जाता है तो फिर Bihar में kanhaiya के नीचे ही Tejashwi Yadav का स्थान होगा। और यही बड़ी वजह है जो पिछली बार यानी कि 2019 का लोकसभा चुनाव हो रहा था तो kanhaiya अपने पार्टी जो उस वक्त वामदल में थे, उम्मीदवार थे बेगूसराय से जो उनका गृह जिला है, और गिरिराज सिंह जैसे लोगों को भी डर लगने लगा था। लेकिन rjd ने अपना उम्मीदवार देकर सारे गेम को बिगाड़ दिया था। rjd ने अपना उम्मीदवार दे दिया और rjd के उम्मीदवार ने वोट काटा, जिस वजह से kanhaiya kumar की हार हो गई थी। और उस वक्त से ही चर्चा थी कि kanhaiya अब Bihar की राजनीति नहीं करेंगे, क्योंकि लालू प्रसाद यादव नहीं चाहते हैं, क्योंकि Tejashwi Yadav से कई गुना ज़्यादा पढ़े लिखे हैं, भाषण भी देते हैं। नरेंद्र मोदी और उनके पार्टी के लिए kanhaiya kumar एक बड़ी चुनौती के तौर पर देखे जा रहे हैं। और यही बड़ी वजह है जो कांग्रेस को भी लालू प्रसाद यादव ने मना लिया है, क्योंकि लालू यादव और कांग्रेस के बीच की घनिष्ठता किसी छिपी नहीं है। कभी मटन पार्टी, कभी एक दूसरे के यहाँ पहुँच जाना, कभी एक दूसरे को सराहना, हर तस्वीर आप देख पा रहे हैं। और kanhaiya kumar को लेकर भी चर्चा है कि दिल्ली के किसी सीट से वो चुनाव लड़ सकते हैं, क्योंकि kanhaiya कांग्रेस के स्टार प्रचारक के तौर पे हैं, उनका कांग्रेस में कद काफ़ी ज़्यादा बड़ा है। और हाल में जो कांग्रेस की वर्किंग कमेटी का लिस्ट जारी किया गया उसमें भी kanhaiya kumar को बड़ी जिम्मेदारी मिली है। तो kanhaiya का कद दिन प्रतिदिन बढ़ता जा रहा है। ऐसे में राजनीति को जानने और समझने वाले लोग इस बात को मान रहे हैं कि kanhaiya अगर Bihar के बेगूसराय से उतरते हैं तो उनके लिए जीत जो है वो आसान हो जाएगी, जब विपक्षी पार्टियां एकजुट होकर उम्मीदवार देगी। चूँकि Tejashwi Yadav, उनके पिता लालू प्रसाद यादव या फिर उनकी पार्टी नहीं चाहती है कि Bihar में Tejashwi Yadav से कोई अच्छा नेता आए, क्योंकि kanhaiya kumar की पर्सनालिटी ये है कि वो नरेंद्र मोदी को सीधी चुनौती देते हैं। उनका भाषण उनके विरोधी भी काफ़ी इत्मीनान के साथ सुनते हैं। और लालू प्रसाद यादव को भी लगता है, चूँकि लालू प्रसाद यादव राजनीति के पुराने धुरंधर हैं, उनको ऐसा लगता है कि अगर kanhaiya kumar Bihar की राजनीति में आ जाते हैं, Bihar से चुनाव जीतकर सदन पहुंच जाते हैं, तो फिर उनके बेटे Tejashwi Yadav के आने वाले भविष्य पर खतरा मंडरा सकता है, क्योंकि kanhaiya के सामने Tejashwi Yadav कहीं हद तक नहीं टिक सकते हैं। ऐसी चर्चा अक्सर होती रहती है। बहरहाल आपकी क्या सोच है kanhaiya kumar Tejashwi Yadav राजनीति को लेकर? अपनी राय कमेंट्स बॉक्स में रखिए। अगर आप अपने चैनल को यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो कर लीजिए।